नमस्कार, आज हम इतिहास कक्षा छः का पांचवा अध्याय देखेंगे, जिसमें हम किताबों के बारे में समझेंगे और ये समझेंगे कि मृत्यु के पर्यंत व्यक्ति को किस तरीके से दफनाया जाता था। तो सबसे पहले हम बात करते हैं वेदों की। तो वेदों की जब हम बात करते हैं तो चार प्रमुख वेद हमारे सामने हैं, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद। ये चारों वेद जो है हिंदू सभ्यता का बेसिस माने गए हैं। इसमें सबसे पौराणिक जो है उसको ऋग्वेद कहा गया है। ऋग्वेद में लगभग एक हज़ार हाइम्स हैं और इनको सूक्त भी कहा गया है, जिसका मतलब होता है, सूक्त का मतलब होता है अच्छी तरह से कहा हुआ वाक्य। ऋग्वेद में मुख्यतः दो व्यक्तियों के बीच में संवाद की बात की गई है, डायलॉग्स की बात की गई है। तो तीन प्रमुख देवी देवता इसमें माने गए हैं, अग्नि, इंद्र और सोम। अग्नि जो है वो आग के देवता हैं, इंद्र जो है वो युद्ध के देवता हैं और सोम जो है वो एक पौधा माना गया है जिससे एक ड्रिंक बनाया जाता है या एक पीने के लिए सामग्री बनाई जाती है। तो ये तो हो गए आपके ऋग्वेद में। ऋग्वेद का मुख्यतः जो कथन है या जो भी ग्रंथ लिखा हुआ है वो मुख्यतः संस्कृत में है। संस्कृत को ऐसा माना जाता है कि इंडो यूरोपियन लैंग्वेज ग्रुप के ओरिजिन का वो एक सोर्स रहा है। पांच भाषाएं भारत की और लगभग छह भाषाएं यूरोपियन जो हैं वो संस्कृत से उदय हुई हैं। जो भारत में पांच भाषाएं संस्कृत से उदय हुई हैं वो हैं आसामीज़, गुजराती, कश्मीरी, सिंधी और हिंदी। तो ये पांच भाषाएं तो भारत में हैं जो संस्कृत से शुरू हुई हैं या संस्कृत से जिनका उदय हुआ है। दूसरी तरफ हम देखते हैं यूरोपियन भाषाएं जो कि छः हैं जो संस्कृत से उदय हुई हैं, जिसमें आएगा आपका Greek, English, German, Italian, French और स्पेनिश। तो ये छह भाषाएं यूरोपियन हैं जो संस्कृत से उदय हुई हैं। इसी तरीके से अगर हम दक्षिण भारत में देखें तो तमिल, तेलुगु, मलयालम जो है, जो चार भाषाएं हैं वो द्रविडियन भाषा से उदय हुई हैं। और नॉर्थ ईस्ट में जो भाषाएं हैं जो आ, बोली जाती हैं वो मुख्यतः इंडो तिब्बतन या ऑस्ट्रो एशियन मानी गई हैं। तो ये कुछ प्रमुख भाषा के सूत्र हैं जिनसे भाषा का उदय देखा गया है, जो हम आगे की कक्षाओं में और डिटेल में समझेंगे। तो यहाँ पर हमने पहला ऋग्वेद की बात की, दूसरा है सामवेद। सामवेद में म्यूज़िक से रिलेटेड नोट्स की बात की गई, जो लय और ताल की बात होती है वो बात कही गई और किस तरीके से ग्रंथों को का उच्चारण किया जाता है उसके बारे में फोकस किया गया। अगला था यजुर्वेद, जिसमें मुख्यतः जो भी यज्ञ हवन हवन होते हैं, जो भी रिचुअल्स होते हैं उनको किस तरीके से करना है उसकी जानकारी दी गई थी। और अथर्ववेद में <clears throat> क्या क्या ग्रंथ हैं उनको किस तरीके से कहा जाता है उसके बारे में समझाया गया था। अब ये सारे ही ग्रंथ जो हैं इनके चार हिस्से थे। पहला था संहिता, दूसरा था ब्राह्मण, अरण्यका और उपनिषद।
संहिता जो है उसमें सिर्फ मंत्रों को एकत्र करके रखा गया था। ब्राह्मण जो थे उसमें जितने भी रीति रिवाज होते थे, जो भी रिचुअल्स होते थे, उनकी जानकारी दी गई थी। अरण्यक में उसके पीछे क्या लॉजिक है, उसके पीछे क्या सिद्धांत है, क्या थियोलॉजी है और मेडिटेशन पे फोकस किया गया था। और इन सभी वेद का जो अंत का हिस्सा था उसको वेदांत कहा गया और उस वेदांत को उपनिषद भी कहा गया, जिसमें ये समझाया गया कि इस वेद के पीछे फिलॉसफी क्या है या दर्शन क्या है, क्यों इस वेद के बारे में पढ़ा जा रहा है, क्यों इस वेद के बारे में रचा गया है, वो सारी जानकारी इसके बारे में दी गई थी। अगला हम बात करते हैं उस समय लोगों की। तो जैसा कि हमने बात की थी कि यहाँ पर चार वेद थे और चार वेद के साथ चार जातियाँ भी थीं, जिसको कहा गया था ब्राह्मण, वैश्य, शूद्र और क्षत्रिय। अब सबसे पहले अगर हम ब्राह्मण की बात करें तो ब्राह्मण जो थे वो मुख्यतः पुजारी थे, पूजा पाठ के कार्यों में रचे रहते थे। राजा जो थे वो अपने जितने भी यज्ञ करते थे, जितने भी हवन करते थे, उनमें इन पुजारियों को बुलाते थे। उस समय पर जो राजा होते थे वो बहुत ही इंटरेस्टिंग किस्सा है कि राजा महलों में नहीं रहते थे। तो ये एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है जो हम अगले अध्याय में समझने की कोशिश करेंगे। राजाओं के पास कोई भी राजधानी नहीं होती थी, वो महलों में नहीं रहते थे, उनकी कोई एक आर्मी नहीं होती थी, वो किसी प्रकार का कर इकट्ठा नहीं करते थे और उनके जो पुत्र हैं वो वापस राजा नहीं बनते थे। तो यहाँ पर जो हम राजा देखेंगे वो बहुत ही विभिन्न तरह के राजा हैं, जो बाद में हमने राजाओं की परिभाषा देखी। तो जनपद, महाजनपद जब हम अगले अध्याय में समझेंगे तो हम इसको और विस्तार में समझने की कोशिश करेंगे। ब्राह्मण के बाद जो अगला कास्ट था या अगली जाति थी उसको क्षत्रिय माना गया, जो मुख्यतः वॉरियर्स थे या सोल्जर्स थे और युद्ध के मैदान में कार्यरत रहते थे। उसके बाद जो थे उनको वैश्य माना गया। वैश्य मुख्यतः ट्रेडर्स थे जो बिजनेस करते थे और ये वैश्य तीन तरीके से डिवाइडेड थे। इनको पुरुजन, भरतजन और यदुजन कहा गया और वैश्य को विश या जन भी कहा गया। इसके बाद आपके आए शूद्र, और शूद्र को बाद में जो है अनटचेबल्स कहा गया या दासा या दस्यु कहा गया। दासा या दस्यु वो थे जो मुख्यतः स्लेव्स की तरह रहते थे और उनको जो कार्य दिया जाता था वो वो करते थे। इसी भाषा में एक कर्म का वर्ड भी काम में लिया गया था, जो लैंडलेस लेबर्स थे, जिनके पास ज़मीन नहीं थी और वो अपने कार्य में रत रहते थे। इन सभी कहानी में एक दस राजन की कहानी बहुत ही प्रसिद्ध है, जिसमें पांच आर्यन और पांच नॉन आर्यन के बीच में युद्ध हुआ था और उस युद्ध की बहुत ही महत्ता मानी गई थी उस समय पे। अब अगर हम उस समय की बिल्डिंग्स या स्ट्रक्चर की बात करें तो वो भी कुछ अनोखा है। जो स्ट्रक्चर था वो मेगालिथ था। मेगालिथ स्ट्रक्चर का मतलब है बड़े बड़े स्टोन्स जो हैं वो बरियल साइट के ऊपर रख दिए जाते थे, ताकि ये माना जाता था या ये समझा जाता था कि यहाँ पर किसी को दफनाया गया है।
तो बड़े बड़े पत्थरों को लाकर उस जगहों पर रख दिया जाता था जिसको मेगालिथ कहा जाता था। डक डक्कन के पठार में, उत्तर पूर्व में और कश्मीर के क्षेत्रों में ये कॉमन प्रथा थी जहाँ पर सरफेस या अंडरग्राउंड सरफेस में उनको दफनाया जाता था और उसको सिस्ट भी कहा जाता था। एक कॉमन जो क्षेत्र था जहाँ पर लो, लोगों को दफनाया जाता था या बरियल प्रैक्टिस बहुत कॉमन थी, उसको ब्रह्मगिरी कहा गया। इसी तरीके से जिस व्यक्ति को दफनाया जाता था उसके साथ में कई सारे मटकी के बर्तन रख दिए जाते थे। मुख्यतः काले और लाल रंग के ये बर्तन होते थे। इनमें उनके गहने, औजार और कुछ तीर तीर कमांड भी रख दिए जाते थे। इसी तरीके से ये पता कैसे चलता था कि ये जो अवशेष है या ये जो स्केलेटन है खुदाई में, ये किसी पुरुष का है या महिला का है? तो जो महिलाओं के स्केलेटन पाए गए थे वो मुख्यतः ज़्यादा ज्वेलरी से लदे हुए थे और जो पेल्विक एरिया था वो ज़्यादा बड़ा था। तो इस तरीके से ये डिमार्केट किया जाता था कि ये पुरुष का स्केलेटन है या महिला का स्केलेटन है। अगली चीज़ जो हम यहाँ पर देख रहे हैं वो एक केस स्टडी है ईमानगांव की। ईमानगांव जो है आपकी भीम की न, भीम नदी की जो ट्रिब्यूटरी है गौड़ नदी, उस पर स्थापित है और यहाँ पर एक बहुत ही प्रसिद्ध बरियल ग्राउंड देखा गया है या दफनाने की जगह देखी गई है नॉर्थ की तरफ। वहाँ पर बहुत सारे बर्तन और पानी और मिट्टी के बर्तन पाए गए हैं जहाँ पर उनको साथ में दफनाया गया है। और एक स्पेसिफिक बरियल एरिया था जिसमें एक व्यक्ति घर के अंदर जो बीच का क्षेत्र होता है जिसको कोर्टयार्ड कहा जाता है, उस क्षेत्र में क्रॉस लेग पोजीशन में दफनाया गया था। तो ये वहाँ का एक कॉमन स्ट्रक्चर पाया गया है। एम सी क्यू की ओपिनियन से देखा जाए तो ये एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि ये कहाँ पर पाया गया है या किस जगह पर पाया गया है। जिस समय पर हम भारत में इन सब चीज़ों की बात कर रहे थे उस समय दूसरे देशों में भी आ, कुछ चीज़ें समय के साथ चल रही थी। जैसे चाइना में अगर हम बात करें तो चाइना में ओरेकल बोन्स का प्रचलन था। ओरेकल बोन्स एक बहुत ही स्पेसिफिक चीज़ थी जिसमें किसी भी जानवर के मस्तिष्क को या उसके स्कल को लिया जाता था और स्कल को लेके उसको गर्म करके उसको क्रैक किया जाता था। जब वो गर्म करके टूटता था तो वो अलग अलग शेप या आकृति बनाता था। उस आकृति से जो फॉर्च्यून टेलर होता था वो ये बताता था कि उनका भविष्य क्या होगा या वो उनका अगला क्या रहेगा। तो जो चाइना में ये पद्धति थी इसको ओरेकल बोन्स के नाम से जाना जाता था। और वहाँ पर जो राजा थे उस समय पे वो महलों में रहते थे और ब्रॉन्ज के बर्तन काम में लेते थे। तो ये एक बहुत मेजर डिस्टिंक्शन हो गया इंडिया के राजाओं में और चाइना के राजाओं में उस समय अगर देखा जाए तो। तो अगर हम इसी रेफरेंस में बात करें तो एक और बहुत इम्पॉर्टेंट यहाँ पर कहानी है जो कि विश्वामित्र की कहानी है। विश्वामित्र का संवाद हुआ था ब्यास नदी से और सतलज नदी के साथ। तो विश्वामित्र ने उन नदियों को ऐसा कहा कि आपकी महानता बहुत गहरी है, आपकी महानता बहुत व्यापक है, हम आप लोगों की पूजा करना नहीं छोड़ सकते। तो बदले में व्यास नदी और सतलज नदी ने उनको कहा कि ऐसा क्यों है, ऐसा क्यों माना जाता है कि आप हमारी पूजा करेंगे। तो विश्वामित्र ने उस समय कहा था कि हम रथ पर जाते हैं और आपकी नदी कभी भी उफान पे आ सकती है, तो ये सिर्फ आपके हाथ में है कि आप नदी का स्तर नीचे रखें ताकि हम नदी को पार कर सकें। तो इस तरीके के संवाद आ, का ऐसा दर्शन किया जाता है विश्वामित्र और नदियों के बीच में। तो उस समय ऐसा माना जाता था कि नदियों को उतना ही स्थान दिया जाता था जितना कि घोड़ों को और गायों को दिया जाता था, तो उनको उतनी ही वैल्यू से, उतने ही सम्मान से देखा जाता था। इसी के साथ जो भी मनी या वेल्थ इकट्ठी होती थी वो पुजारी के बीच में, आम आदमी के बीच में और लैंडलॉर्ड के बीच में बराबर से डिस्ट्रीब्यूट हो जाती थी। राजा जब अपने रथ पर निकलता था तो उसका मुख्य उद्देश्य ये होता था कि युद्ध किया जाए और ज़्यादा से ज़्यादा टेरिटरी ली जाए, जो कि हम अगले अध्याय में देखेंगे किस तरीके से होता था अश्वमेध यज्ञ। तो ज़्यादा से ज़्यादा जब टेरिटरी ली जाती थी, युद्ध किया जाता था, तो युद्ध के तीन प्रमुख कारण होते थे। पहला, ज़्यादा से ज़्यादा ज़मीन को अपने क्षेत्र में लिया जाए, जो कि अश्वमेध यज्ञ में हम अगली कक्षा में देखेंगे। दूसरा कि उन क्षेत्रों को अपने एरिया में लिया जाए जहां पर पानी का व्यापक सोर्स है या जहां पर पानी व्यापक रूप से पाया गया है। और तीसरा कि जो भी मवेशी हैं उनको हम अपने क्षेत्र में ले लें ताकि हम अपना धन धान्य इकट्ठा कर सकें। तो राजा जब भी युद्ध करता था उसके दिमाग में ये तीन प्रमुख चीज़ें रहती थीं। अब हम अगली कक्षाओं में देखेंगे किस तरीके से शुरुआती राजा जो हैं वो महलों में नहीं रहते थे, वो जनपद थे और उनका कोई भी महल या कोई भी राजधानी नहीं होती थी, और बाद में किस तरीके से ये ट्रेंड धीरे धीरे बदलता गया। तो आप चैनल पे बने रहिए, हम इतिहास के और भी इंटरेस्टिंग अध्याय आगे लेके आएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।